जाप्या कई तरीके प्रदान करता है जिससे आप एक Android डिवाइस से दूसरे में फाइल ट्रांसफर कर सकते हैं यह संगरक्षक इस बात पर है कि आप आसानी से QR कोड का उप्योग करके फाइलों को कैसे साजा कर सकते हैं शुरू करने से पहले शुनिश्चित करें कि जाप्या डाउनलोड किया गया है और दोनों अपकुराणों पर खुला है उन फाइलों का चैन करें जिनें आप साजा करना चाहते हैं और फिर भेजें बटन पर क्लिक करें जो आपकी स्क्रीन के नीचे दिखाई देगा जाप्या स्वचलित रूप से एक अद्वित्य QR कोड उत्पन करेंगा जिसमें आपके द्वारा चुनी गई फाइले हैं अन्य डिवाइस पर स्क्रीन के उपरी दाइकोने पर स्थित स्कैन आइकन पर क्लिक करें और स्कैनर के फ्रेम के भीतर QR को लाइन करें कनेक्ट करें पर क्लिक करें जब डिवाइस को जाप्या के साथ उप्योग करने के लिए पॉप अप दिखाई देता है एक बार जब आप सफलता पूर्व कनेक्ट हो जाते हैं तो फाइले स्वचलित रूप से डिवाइस पर डाउनलोड हो जाएंगी